पूरा के पूरा लाइफ लाइन है तो इसलिए ये बिल जल्दी जल्दी पास होना चाहिए और हमारा जो नहरू जी ने ये देश को विवाजन किया था लेकिन मैं इस दिबेट के लिए मैं बोलना नहीं चाहती हूँ लेकिन मेरा बंगाल में सबसे बड़ा हिस्सा एक धर्व ने जल्दी जल्दी रातो रात बंगाल से चीन लिया था ये बहुत दुख की बात है श्यमाप्रकाश पुषाद मुकर जी अगर नहीं होता तो हमारा पश्चिम मंगाल पश्चिम मंगाल नहीं होता हिंदू बंगालियों के लिए पश्चिम मंगाल नहीं होता ये पश्चिम मंगाल का सरकार हिंदू शरौनाथ्थी को स्वागत नहीं करता है और रोहिंगा को स्वागत करता है पूरा के पूरा रोहिंगा को जमीन दिया पूरा के पूरा रोहिंगा को घड दिया वोटर आई भी कड भी बना दिया पूरा पश्चिम बंगाल में सक्तर लाग घुस्पेटिया वोटर्स है 120 स्टीट घुसपेटिया का पूरा के पूरा कभजा में है तर अभी अभी जो शंक्षत बोल रहते हमारा इंडिया तुमारा इंडिया मेरा इंडिया तुमारा इंडिया तो उनका इंडिया हमारे इंडिया को दो दो बार भोड देखे ये मोधी सरकार को बनाया नेक्स टाइम भी बनाएगा उसका बाद भी बनाएगा उन्हारा बोल चेन जे एंटी बांगाली बेंगाली औबांगाली देर मोच्छे होड़ा जोगरा लग ये दिछे ए शांक्क्षच के बॉलों के सीएभी बील बोलते हैं ओ बोल रहरे हैंनार्स्टी के लिए लिए नैलज importantly का बात कर रहा हैं लेकिन सदन में सीएभी का चर्चा हो रहा है जब ये एनाश्मी का बिल के बारे में जो घुस्पेटिया के बोल रहा है, तब बहूलना चाहती हूँ, ये घुस्पैटिया के लिए हमारे पश्चिम मंगाल में वोमन ट्राफिक्किंग में एक नमबर है, काउथ मगलिन में एक नमबर है, माल्डा में जो घडना घटी है, उसका जो दोशी है ओ घुस्पेटिया है बॉडस से भाग गया है अभी तीन साल का भी रेफ होता है 65 उमस का जो नान है उनका भी उड़े रेफ होता है लेकिन घुस्पेटिया बॉडस से भाग जाता है अभी घुस्पेटिया का बात करेगा तो कालिया से ठाना पूरा के अभी माल्डा जीदर आफीन का खेती है और माल्डा में इंडिया का आफगानिस्तन है इसलिए यह थी का चर्चा कर रहा है, लेकिन हम लोग सिय भी का चर्चा कर रहा है इससादड में अभी सब लोग बोला है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लेम इन लोगों का है, कि ये बिल में क्यों मुस्लिम, क्यों मुस्लिम नाम ये बिल में क्यों नहीं है, किसी ने कुछ भी पूछा है, एक शरणाठी को जाके, किसी ने पूछा है, ये आप लोग कहां से आये है, वो माइनोरिटी उन लोग माइनोरिटी है उधर में जो मेजरिटी है उन लोग उसका उपर धर्म ने आक्रमन किया है आभी यह बील के बारे में बोल रहा है शाबाई बोले जे केव को एकने बोले जे भारत हिंदू राष्ट्र ना है किन्टु जोखन कोनो शरणाथ्थिके कुन फास्तार मुने पड़े भारतेर को था भारती एक राष्ट्र है जो यह शरणाथ्थि को बचाएगा इसलिए उसका मन में है भारती एक मत्र हिंदू राष्ट्र होगा अभी ग्रिहा मंती ने जो बील ले आया है और शरणाथ्थि के लिए नया जीवन देगा और को बचाने के लिए यह दिल ले लिया है इसलिए उनका नाम इधर नहीं है मुस्लिम का नाम इधर नहीं है इसलिए उस जो शरणाथ्य है उनको बचाने के लिए तो यह मैं बोलती हूँ जो पृष्टी मंगाल में सब हिंदू सब बढ़ोश, फ्रिश्चन, सब पास्ति, सब लोगों को नागरीकत तो मिलेगा, यह तो बहुत खुशी का बात है, लेकिन वो जो बोल रहते हैं, वो संसर ने जो बोल रहा था, उनका बार बार एनस्टी का ट्रैप माथा में आ गया, क्यूंकि अभी जो होगा, जो एक एक करके चून चून के, जो अनुप्रवेश कार है, जो खुसपएटिया है, इजास से पुरा कि फुरा बाहर चला जाएगा, यह तो जाता है देश बनाने के लिए, जका वोट बेंग पॉलिति सहें, इसलिए यह रो रहा है, इसलिए यह CAB का ओपुस कर रहा है, जढ़ बात झाल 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 झाल